हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय हिंदी कक्षा चार सप्ताह इक्कीस की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों कौन। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित शब्दों का उनके सही अर्थ से मिलान कीजिए। तो बच्चों देखिए, हमें यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, हम शब्द हमें इन शब्दों का इनके अर्थों से मिलान करना है। दुबकना यानी कि डरकर छिप जाना, पोथी यानी पुस्तक, छन्ना यानी छानने की चीज़, कुतरना पैने दांतों से काटना, धाता यानी कि दौड़ता भागता। ठीक है बच्चों, अगला है बच्चों, कविता पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कविता में किस शरारती जीव की बात की गई है? तो आप सभी को कविता पढ़ी है तो आपको पता है किसकी बात की गई है, तो यहाँ लिखेंगे कविता में चूहे की बात की गई है। शरारती जीव ने किन किन चीज़ों को कुतर दिया? तो यहाँ लिखेंगे शरारती जीव ने अनाज अनाज की बोरियों, कपड़ों, जूते चप्पलों, कागजों आदि को कुतर दिया। अगला है बच्चों, दौना खाली क्यों रह गया? तो यहाँ लिखेंगे दौना खाली रह गया क्योंकि दौने में रखी मिठाई शरारती जीव उठाकर ले गया, इसीलिए दौना खाली रह गया। अगला प्रश्न है बच्चों, कविता में कबाड़ी किसे कहा गया है और क्यों? तो यहाँ आप सभी अपना उत्तर लिखेंगे। कविता में कबाड़ी शरारती जीव को कहा गया है, को कहा गया है क्योंकि कबाड़ी की तरह दुनिया भर का कूड़ा लाकर घर में फैला देता है। अगला है बच्चों, कौन कविता के कवि का नाम क्या है? तो बच्चों, इस कविता का कवि का नाम क्या है? सोहन लाल द्विवेदी। अगला है बच्चों प्रश्न तीन, इस शरारती जीव के अलावा और कौन कौन से जीव तुम्हारे घर में घुस जाते हैं, उनके चित्र बनाकर नाम लिखिए। तो बच्चों कौन कौन हमारे घर में घुस जाते हैं? तो चूहा, छिपकली, मकड़ी और मच्छर। तो आप सभी इनके चित्र भी यहाँ बनाएंगे। अगला है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नवाचक शब्दों से वाक्य बनाइए। अब बच्चों देखिए, हमें इन शब्दों से वाक्य बनाना है। कौन कौन से बनाएंगे? दरवाजे पर कौन है? किसका? यह फोन किसका है? किसने यह किताब तुम्हें किसने दी? कैसे? आप कैसे हैं? किसे? तो संज्ञा किसे कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को इनके प्रश्न बना करके पूछने हैं। अगला प्रश्न छः है बच्चों, इस कविता में चूहे को कबाड़ी कहा गया है। आपके घर पर कबाड़ी वाला आता होगा, वह किस किस तरह के सामान ले जाता है, वह सामान को कहाँ ले जाता है और उसका क्या करता है, अपने परिवार के सदस्यों से चर्चा करके लिखिए। तो देखिए बच्चों, आप सभी के घर पे कबाड़ी वाला आता होगा तो वो क्या-क्या ले जाता है? तो वो पुराने अखबार, लोहा व प्लास्टिक की चीज़ें आदि खरीदते हैं। कबाड़ी इन सामानों को फैक्ट्रियों में बेच देते हैं, जहाँ इनको गलाकर फिर से नई और उपयोगी चीज़ें बनाई जाती हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को इसका उत्तर लिखकर हल करना है। अगला है बच्चों, आप सभी को प्रतिदिन सुलेख लिखनी है और पाठ्य पुस्तक को पढ़कर नए नए शब्दों का अभ्यास करना है। अगला है बच्चों, संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जीवन लंबा होने के बजाय महान होना चाहिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने ये कहा था। ठीक है बच्चों, अगला है खाना पीना, घर पर बना माँ की पसंद का खाना व उनकी पसंद का पेय पदार्थ पीना। गतिविधि, काम वाले शब्दों का चार्ट बनाइए, जैसे खाना पीना, खेलना कूदना, तैरना आदि। ये सभी बच्चों हमारे काम वाले शब्द हैं, तो इन सभी काम वाले शब्दों को आपको एक चार्ट बनाना है। अगला है बच्चों, दैनिक दिन खेल, भाई बहन के साथ सांप सीढ़ी का खेल आप सभी को खेलना है। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अगला है बच्चों, भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष पर की जाने वाली गतिविधि। तो बच्चों देखिए, आप सभी को पता है कि हम हर साल पंद्रह अगस्त को हमारा स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, ठीक है। और बच्चों इस दिन क्या होता है, झंडा लहराया जाता है, तिरंगा लहराया जाता है। तो बच्चों आज आप सभी को क्या गतिविधि दी गई है, तिरंगे का महत्व बताइए। तो देखिए बच्चों, जो हम तिरंगा लहराते हैं, हमारा जो झंडा लहराते हैं, उसका महत्व आप सभी को यहाँ पे बताना है। तो चलिए बच्चों यहाँ लिखेंगे हम, ये हम सभी को, हम सभी को देश के प्रति कर्तव्यों की याद दिलाता है और राष्ट्रीयता तथा देशभक्ति की भावना का वहन करता है। यह सभी भारतीयों में एकजुट रहने की भावना को विकसित करता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।